हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत। दोस्तों, सीरियल Ghum hai kisikey pyaar main. दोस्तों, जब से सीरियल स्टार्ट हुआ है हमेशा से ही सई के जो फैंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा उदास रहते हैं, क्योंकि हर वक्त पत्र लेखा की कहीं ना कहीं पर जीत दिखाई जाती है। अब सीरियल का लास्ट सीन ही देख लीजिए, हर बार सई को ही जो है काफ़ी बड़ी मुसीबतों से होकर गुजरना पड़ रहा है। कभी उसका एक्सीडेंट हो जाता है तो उसकी जान पर बनाती है, तो कभी वो गड्ढे में गिर जाती है किसी और को बचाने के लिए, और नहीं तो यहाँ पर सीरियल के लीड एक्टर नील भट्ट को यानी कि विराट के किरदार को भी गोली लग जाती है और वो हॉस्पिटल में पहुंच जाता है। निनाद तक की तबीयत खराब हो जाती है। तो भाई लोगों के मन में सवाल यह है कि ये पाखी दीदी कहाँ से किस्मत लिखवा के लाई है कि इतना कुछ करने के बाद भी गुंडों से पुलकित को किडनैप करवाने वाला सच विराट से छुपा कर भी आखिरकार कैसे इनको कुछ होता नहीं है और इनका सच सामने आता नहीं है। और काफ़ी लोग ये सवाल पूछ रहे थे कि भाई वो मोमेंट के बारे में बताओ जब पत्र लेखा को सबक मिलेगा और उसकी हालत खराब होगी। वेल, दोस्तों, वैसे तो नहीं चाहेंगे कि किसी के साथ भी ऐसा हो, लेकिन सीरियल में ऐसा होने जरूर वाला है। पर दोस्तों, मैं वीडियो में आपको अपडेट देने से पहले पहले ही आपको मैं बता देना चाहता हूं कि इसमें बहुत सारा टाइम अभी लगने वाला है। ये आप सभी का सवाल था, इसलिए मैं इस पर वीडियो बना रहा हूं। कितना टाइम लगेगा ये मैं आपको आगे बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं कि ये सीन कहां से जुड़ा है। ये सीन जुड़ा है विराट के मिशन से। जी हां दोस्तों, विराट का मिशन जो है सीरियल में आने वाले दो सप्ताह के अंदर शुरू हो जाने वाला है। अब भाई मैं दो सप्ताह और पिछले भी कई टाइम से लगातार बोलता हूं कि आएगा आएगा, पर ना चाहते हुए भी सीरियल में इतने लंबे लंबे सीन खींच लिए जाते हैं। हॉस्पिटल के बातों ही बातों में सीरियल निकाल दिए जाते हैं। आज भी सई जो है वो सीढ़ियों में खड़ी रह गई, उसको अंदर भी नहीं आने दिया। तो सीरियल बहुत स्लो है, तो टाइमिंग का कह पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है यहाँ पर। फाइनली दोस्तों, विराट का मिशन यहाँ पर होने वाला है और मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस विराट के मिशन में जो है सई की बहुत भागीदारी होने वाली है, क्योंकि वो बहुत से लोग कहते हैं कमेंट में भी कि यहाँ आईपीएस ऑफिसर विराट को नहीं सई को होना चाहिए, क्योंकि अच्छी इन्वेस्टिगेशन कर लेती है यार वो। और डॉक्टर के गुण तो थोड़े कम ही हैं, क्योंकि सर्जरी के बाद भी ट्रैफिक में निकल गई और जान पर बनाई थी उसके। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर जो है सई बाहर निकलने वाली है विराट की तलाश में, क्योंकि उस वक्त तक विराट अपना ट्रांसफ़र लेकर जा चुका होगा और घर वाले बहुत ही सैड, उदास और दुखी होने वाले हैं यहाँ पर। हाँ, कुछ लोगों को छोड़कर, क्योंकि यहाँ पर सोनाली और निनाद को कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं है। ऐसे में सभी लोग उदास है, लेकिन सई ने प्लान बनाया है कि विराट सर का बर्थडे सेलिब्रेट करना है, लेकिन वहां पर विराट सर जो है बहुत बड़े मिशन में बिजी होने वाले हैं। वेल, मिशन की बात हम पहले कर चुके हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, देख लीजिएगा वो वीडियो। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर मिशन पूरा होने वाला है और इस पूरे मिशन में जो है मुख्य भागीदारी और किसी की नहीं बल्कि सई की होने वाली है। अब ये भागीदारी कुछ ऐसी होने वाली है कि सई को यहाँ पर विराट के सीनियर खुद बुलाने वाले हैं अपने पुलिस के इवेंट में और उसे सम्मानित किया जाने वाला है।
और जब ये खबर पहुंचने वाली है घर वालों के पास तो घर वाले के जो मन में जो है वो एक खुशी की लहर दौड़ गई है, क्योंकि अब घर का माहौल थोड़ा सुधरा हुआ नजर आता है। लेकिन यहाँ पर पत्रलेखा दीदी को जो है ऐसा तड़का, ऐसी मिर्ची लगी है कि अब उनके पास रास्ता नहीं है, आखिरकार इसका सम्मान होने से रोकूं कैसे। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि पाखी दीदी कौन सा बड़ा खेल यहाँ पर खेलते हुए नजर आएगी। तो मैं आपको बता दूं कि दोस्तों यहाँ पर पाखी दीदी जो है उनकी तबीयत बहुत भयंकर खराब हो जाने वाली है। वेल, दोस्तों यहाँ पर देखना बहुत इंटरेस्टिंग है कि वाकई में उनकी तबीयत खराब होने वाली है या फिर वो नाटक करने वाली है। लेकिन दोस्तों नौबत यहाँ तक भी आ जाएगी जहाँ तक मैं आपको बता देता हूँ कि सई जो है वो पुलकित को कहेगी कि पुलकित जीजू आप जो हैं पत्रलेखा दीदी का थोड़ा बहुत ध्यान रखिए एंड इनको जो भी दवाई पानी चाहिए प्लीज़ इनका ध्यान रखिए। आप अब भाई चौहान निवास के लोग बाहर भला क्यों जाएंगे जब घर में फ्री का डॉक्टर बैठा है। तो ऐसे में यहाँ पर पुलकित की भी जॉब लगने वाली है पत्रलेखा उसकी कट्टर दुश्मन के साथ में कि उसका ध्यान रखो। लेकिन यहाँ पर पत्रलेखा चालें ऐसी कुछ चलने वाली है कि सिचुएशन बदल जाएगी और घर वालों को लगेगा कि पाखी की इस हालत की जिम्मेदार कोई और नहीं बल्कि सई है। लेकिन सई तो सई है, वो इस सिचुएशन से भी आसानी से निकल जाने वाली है। एंड पत्रलेखा की जो चाल थी कि सई को इवेंट में जाने से तो नहीं रोक पा रही हूँ मैं, क्योंकि वो तो जाएगी ही जाएगी, लेकिन घर वालों को तो रोक लूँ क्योंकि घर वाले भी तो इन्वाइट है इवेंट में। और सई के सीनियर के सामने जो है डीआईजी साहब तो वैसे ही सई के फैन हुए हुए हैं, बाकी भी हो जाए इससे पहले बाकी घर वालों को भी रोको और सई को भी जाने से जितना हो सके रोको, इसे अवार्ड नहीं मिलना चाहिए। तो ऐसे में यहाँ पर सई को अवार्ड देने से रोकने के लिए पत्रलेखा बहुत सारे ड्रामे यहाँ पर करने वाली है। एंड यहाँ पर विराट और सई के मोमेंट्स आपको काफ़ी देखने को मिलेंगे, क्योंकि इस वक्त भी I think सई और विराट थोड़े दूर होंगे, लेकिन उनका हाँ वो उनकी जो गलतफहमी है वो क्लियर हो चुकी होगी एंड यहाँ से लव स्टोरी भी उनकी यहाँ पर शुरू हो सकती है। तो ऐसे में दोस्तों आपको बता दूं कि विराट भी लगातार कांटेक्ट करने की कोशिश करेगा सई से, लेकिन सई जवाब नहीं दे पाएगी कुछ कारण से। पत्रलेखा से भी बात करने के लिए घर वापस लौटने वाला है एंड इस पर भी बहुत सारा बवाल है। पर मुद्दे की बात यह है कि आखिरकार यहाँ पर रिजल्ट क्या निकलने वाला है। तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि पत्रलेखा की इतनी बड़ी चाल जो है वो उसके ऊपर ही भारी पड़ने वाली है, क्योंकि उसकी चालों के बाद जो है उसे बहुत कड़वे वचन और बहुत कड़वी दवाएं खानी पड़ेगी। क्योंकि पुलकित एक डॉक्टर है एंड पुलकित यहाँ तक मेरे ख्याल से समझ जाने वाला है कि कुछ और नहीं बल्कि सिर्फ एक नाटक है। तो यहाँ पर पत्रलेखा दीदी जो है पूरी तरीके से ब्रेक हो जाएगी, पूरी तरीके से टूट जाएगी, क्योंकि वो अपने लाइफ का सबसे बेकार मोमेंट इसे मानना चाहती है जब सई को जो है इतना बड़ा अवार्ड से नवाजा जाने वाला है, क्योंकि उसने इतना बड़ा काम किया है, इतने बड़े क्रिमिनल्स को पकड़ाया है। और फाइनली सई को जो है विराट के सामने जो है डीआईजी सर के सामने जो है और भी बड़े-बड़े सीनियर ऑफिसर्स के सामने जो है बहुत सारे अवार्ड, बहुत सारे यहाँ पर पुरस्कार मिलने वाले हैं। एंड आपको खास बात मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि वहाँ पर पुलिस वालों के इवेंट में जो है सही से बहुत सारी फरमाइशें भी की जा सकती है, जहाँ पर उसे कहा जाए कि कुछ डांस ही दिखा दो या फिर कुछ एक्टिंग करके दिखा दो, कुछ बता दो मोटिवेशनल, या फिर कुछ गाना वाना गा दो, क्योंकि सभी को पता है कि सही पूरी स्टेट की टॉपर है एंड इवेंट्स में भी नंबर वन है। तो ऐसे में यहाँ पर एंटरटेनमेंट भी तो बनता है और सभी को एंटरटेनमेंट चाहिए। तो यहाँ पर सही के भी बहुत सारे मोमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे लोगों का अब ये सवाल होगा कि भाई आपने इतना कुछ बता दिया है पर आखिरकार ये मोमेंट आएगा कब, इसमें कितना टाइम लगने वाला है। तो जैसा कि दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि जितना भी हम कैलकुलेट करते हैं सीरियल Ghum hai kisikey pyaar main के सीरियल को, क्योंकि यार मुझे तो कभी-कभी ऐसा लगता है कि जिस स्पीड को देखकर मैं कैलकुलेट करता हूँ अगले ही वीक स्टोरी उससे भी स्पीड जो है उससे भी डाउन चल जाती है, तो मैंने कैलकुलेट करना ही बंद कर दिया है। फिर भी दोस्तों आपके लिए मैं बता देना चाहता हूँ कि लगभग तीन से चार महीने विराट का नहीं, तीन से चार महीने में आपको देखने को मिल जाएगा। मिशन पहले ही I think खत्म हो जाने वाला है और विराट का बर्थडे भी यहाँ पर हो जाने वाला है और यहाँ पर सई और विराट की मिसअंडरस्टैंडिंग जो है वो बहुत हद तक दूर होते हुए नजर आएगी। अब दोस्तों सवाल यहाँ पर उठता है कि आखिरकार घर वाले इस इवेंट में पहुँचने वाले हैं या फिर नहीं, या पत्रलेखा दीदी ने उन्हें रोक लिया। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जितनी एक्साइटमेंट उनकी इवेंट में जाने की थी वो एक्साइटमेंट पूरी होने वाली है, क्योंकि पूरी की पूरी फैमिली जो है पत्रलेखा नहीं जाएगी, क्योंकि उनकी तो कड़वी दवाइयाँ खानी है, उनकी तो तबीयत खराब है। तो यहाँ पर पत्रलेखा का पासा उल्टा पड़ते हुए नजर आएगा और घर वाले जाकर करेंगे वहाँ पर इंजॉय और सम्मानित होंगे और पत्रलेखा दीदी जो है घर पर रोती हुई बैठी रहेगी। तो ऐसे में दोस्तों कहीं ना कहीं आपको ये अपडेट जानकर थोड़ी तो खुशी हुई होगी, क्योंकि बहुत लंबे टाइम से ये सवाल चल रहा था कि आखिरकार पत्रलेखा दीदी को सबक कब सिखाया जाएगा, क्योंकि विराट को भी कभी-कभी गुस्सा आता है तो वो सिर्फ चिल्ला कर रह जाता है, उसमें भी पत्रलेखा उसे वापस दो चार ज़्यादा ही सुना देती है और कभी-कभी सही उनकी इंसल्ट कर देती है, तो भी अब तक भवानी काकू ने कवर करती हुई नजर आई है। लेकिन दोस्तों सीरियल की स्टोरी अब देखकर साफ पता चल रहा है कि अब जो पासे हैं वो सई के घेरे में हैं और अब पाखी की उल्टी गिनती जल्द ही शुरू होते हुए आपको नजर आएगी, क्योंकि सम्राट भी लौट चुका है। तो I think दोस्तों आपको ये अपडेट पसंद आई होगी, आपको पता चल गया होगा कि कितना इंटरेस्टिंग अभी और है सीरियल। बस हाँ, एक आशा करते हैं कि सीरियल की स्पीड थोड़ी बढ़े, क्योंकि अच्छे से अच्छे मूवमेंट भी इसके कारण खराब हो जाता है कि बहुत स्लो दिखाया जाता है। दोस्तों कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप इस सीन के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं। इसी के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट लगातार मैं आपको पहुंचाता रहता हूं। कोई भी सवाल है आप मेरे साथ instagram पर शेयर कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके सवालों पर वीडियो बनाने की। दोस्तों मैं अगले वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा। जी अब तक के लिए thank you दोस्तों।